सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आगे आने वाले सभी यूट्यूब अपडेट्स, वीडियोस, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। नमस्कार दोस्तों, Parishkar World में आप सभी का स्वागत है। आपके सामने मैं नमिता। हम बात कर रहे हैं विभक्ति प्रकरण की और विभक्ति प्रकरण के अंतर्गत आज हम बात करेंगे चतुर्थी विभक्ति के ऊपर। देखिए, चतुर्थी विभक्ति जो है अपने आप में ही एक, आ, अपना इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है, क्योंकि जो पिछली परीक्षाएं हैं आप देखेंगे कि उनमें किस तरह से चतुर्थी विभक्ति को लेकर प्रश्न पूछे गए हैं। तो चलिए एक थोड़ी सी नजर डाल लेते हैं पहले हमारी विगत परीक्षाओं के प्रश्नों पर। ये स्कूल व्याख्याता 2016 से पूछा गया है। देखिए क्या पूछा गया है कि देवदत्ताय रोचते मोदकः स्वदत्ते च अपूपः, या बहुत सारी चीजें यहाँ पर दी है। इसमें पूछा है कि उपयुक्त वाक्य में प्रियमाणः क वर्तते, ये ये शब्द अपने लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें ये पूछा गया है कि यहाँ पे जो प्रियमाण यानी जिसको जो चीज सबसे ज्यादा पसंद है, जिससे जिसकी प्रीति हो, है ना, जिसको जो चीज अच्छी लगे वह यहाँ पर कौन है। तो इतने इस पूरे वाक्य में कुछ शब्द हैं जिसमें हमें से एक शब्द, हमें एक शब्द क्या करना है, चुनना है। तो इस तरीके से प्रश्न है। अगला देखिए, द्वितीय श्रेणी 2014 में पूछा गया है कि रुच धातोर योगे का विभक्ति भवति। सीधा सीधा आपको एक यहाँ पर धातु दे दी गई है और ये पूछा गया है कि इस धातु के योग में हम कौन से विभक्ति का प्रयोग करते हैं। तो जो सूत्र है, जब आप सूत्र पढ़ेंगे तो आप ये पहचान जाएंगे, आप ये जान जाएंगे कि किस किस धातु के योग में हमें कौन सी विभक्ति का विधान करना है। चलिए अगला हम देखते हैं। ग्रामे वृक्षस्य अधः स्थितः रामः देवदत्ताय शतम धारयति। देखिए ये भी एक अपने आप में बहुत बड़ा एक सेंटेंस है, बहुत बड़ा वाक्य है। इसमें ये पूछा गया है कि उत्तम ऋणः कौन है, यानी बहुत सारे शब्दों में आपको ये छांटना है कि उत्तम ऋणः कौन है। तो यानी ये इसका जो मुख्य कीवर्ड है वो ये है, और जब हम सूत्र के अंतर्गत पढ़ेंगे तब आप जानेंगे कि उत्तम ऋण हम किसको कहते हैं, तब आप इसका आंसर दे पाएंगे। अगला हम देखते हैं, ये जो है नेट के अंतर्गत पूछा गया 2014 में, वषट योगे का विभक्ति भवति। सेम बिल्कुल पिछले जो प्रश्न हमने पढ़ा जिसमें ये पूछा गया था कि रुच धातु के योग में कौन सी विभक्ति होती है, ठीक उसी प्रकार का जो है नेचर है। यहाँ पर आपको एक शब्द दे दिया गया है वषट और पूछा गया है कि वषट के योग में कौन सी विभक्ति होती है। चलिए अगला हम देखते हैं, रुच धातु योगे कारकम भवति। देखिए दोस्तों कितना इंपॉर्टेंट है ये धातु। पहले इसमें विभक्ति पूछी गई है और अब इसको दूसरे तरीके से पूछा गया है, कारक ये पूछा गया है। reet लेवल प्रथम 2011 में ये प्रश्न पूछा गया है कि कौन सा कारक होता है। तो आप ये जानेंगे, चतुर्थी विभक्ति अभी हम पढ़ रहे हैं तो जाहिर सी बात है उत्तर इसका चतुर्थी विभक्ति होगा, तो वो कौन से कारक में हम चतुर्थी विभक्ति का विधान करते हैं ये भी आप जानेंगे।
चलिए अगला प्रश्न है हमारा स्पृह रिप्सितः। यहाँ पर ये सीधा सीधा है जो क्या दे दिया गया है, सूत्र दे दिया गया है। सूत्र का संबंध कौन सी विभक्ति से है, तो जब हम सूत्र पढ़ेंगे तो हम ये जान लेंगे कि किस विभक्ति से सूत्र का संबंध है। अगला हमारा प्रश्न है, यहाँ पर ब्लैंक छोड़ दिया गया है और रोचते भक्ति ही, यानी भक्ति अच्छी लगती है, रिक्त स्थान में होगा। यहाँ पर एक हरी शब्द के रूप दे दिए गए हैं अलग अलग विभक्तियों में, तो आपको यहाँ पर पहचानना है कि इसके योग में यहाँ पर कौन सी विभक्ति का विधान हम करेंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, नमः के योग में विभक्ति होती है। पुनः एक शब्द दे दिया है और सीधा सीधा क्या पूछा गया है, विभक्ति आपसे पूछी गई है कि इसके योग में कौन सी विभक्ति होती है। अगला हमारा प्रश्न है, मह्यम अपूपः रोचन्ते। ये देखिए वापस एक ये शब्द यहाँ पर दिया गया है और मुझे ये अच्छे लगते हैं। यहाँ पर रेखांकित पद में ये जो इसमें विभक्ति पूछी गई है, ये देखिए बार बार ये कभी रोचते आ रहा है, कभी रोचनते आ रहा है, रुच धातु आ रहा है, यानी रुच धातु को बिल्कुल पकड़ लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें से बहुत सारे प्रश्न पूछे गए हैं। आगे हम चलते हैं, क्रुद्ध धातु के योग में विभक्ति होती है। यहाँ पर यह बताया गया है रुच धातु पूछी है, ठीक है, उसके बाद आपका एक वषट शब्द पूछा है। अब यहाँ पर यह पूछा गया है कि क्रुद्ध धातु के योग में कौन सी विभक्ति होती है, यानी प्रश्न को यहाँ पर ज्यादा एक या दो प्रश्नों को अगर हमने देखा तो उसके अलावा बाकी सारे जो प्रश्न है बहुत इजी उसमें पूछे गए हैं, ज्यादा टफ नहीं है। ये स्कूल शिक्षा द्वितीय श्रेणी में 2018 में पूछा गया है कि कर्मणा यम अभिप्रायति सह, और यहाँ पर ब्लैंक छोड़ दिया गया है, तो यहाँ पर कौन सा कारक आएगा, ये इसकी पूर्ति हमें करनी है। अगला स्कूल व्याख्याता 2018 में ये पूछा गया है कि देवदत्त राम का 100 रुपए का ऋणी है। यहाँ पर ये देखिए दिया गया राम का कितने का, 100 रुपयों का वह ऋणी है, तो इसका संस्कृत अनुवाद क्या होगा, अनुवाद से भी इसमें प्रश्न पूछा गया है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला हमारा प्रश्न है रुच्यर्थानाम धातुनाम प्रयोगे कस्य संप्रदान संज्ञा स्यात्। ये देखिए पहले हमने एक प्रश्न पढ़ा था, उसमें प्रियमाण शब्द आया था, आया था। यहाँ पर भी वही रुच धातु ही दी गई है और इसको थोड़ा सा घुमाकर पूछा गया है कि रुच्यर्थानाम धातुनाम प्रयोगे, कि रुचि अर्थ आदि जो धातु है उनका प्रयोग करने पर किसके संप्रदान की, मतलब किसकी संप्रदान संज्ञा हम करते हैं। वहां पर हमने एक जो है प्रियमान शब्द पढ़ा था, तो यहाँ पर भी हम सीधा सीधा उसी को इससे रिलेट कर सकते हैं कि किस तरीके से। अब यहाँ पर यह पूछा गया, विभक्ति वहां पर पूछ ली, कारक वहां पर पूछ लिया, आप ये तरीके से यहाँ पर यह प्रश्न पूछा गया है कि जो संप्रदान संज्ञा कर रहे हैं वो आप किसकी करेंगे, तो कौन सा एक कीवर्ड हमें इस सूत्र के माध्यम से मिलेगा, ये हम आगे चर्चा करेंगे। अगला देखिए प्रश्न इसी एग्जाम से पूछा गया है कि ईर्ष्यति असूयति क्रुध्यति इत्येषां प्रयोगे कम प्रति चतुर्थी भवति। यहाँ पर पहले हमारे पास सिर्फ कृत धातु पूछा गया था, अब और भी धातुएं दे दी, दे दी गई हैं कि ये सारे जो शब्द हैं इनके योग में प्रयोग। तो ये पूछ रहे, यहाँ पर ये पूछ रहे हैं कि किसका प्रयोग में, कि इनका प्रयोग करने पर कम प्रति, किसके प्रति चतुर्थी भवती।
किसके प्रति क्रोध करने पर, किसके प्रति असूया करने पर चतुर्थी विभक्ति का विधान होता है, ये हम यहाँ पर पढ़ेंगे। अगला जो है आपका प्रश्न है, नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा अलम वसट योगात च, ये योगात कर लीजिए इसको, योगात च इति सूत्रेण विभक्ति स्यात्। इस जो है सूत्र के यहाँ पर ये सीधा सीधा सूत्र दिया गया है और सूत्र के योग में कौन सी विभक्ति होती है ये पूछी गई है, तो इसको हम पढ़ेंगे। चलिए दोस्तों, हम अब ये जो प्रश्न है इन सब का उत्तर आप स्वयं जान जाएंगे जब हम चतुर्थी विभक्ति पर डिटेल से चर्चा करेंगे। चतुर्थी विभक्ति को पढ़ते हैं और हमारा पहला सूत्र है कर्मणा यम, यम अभिप्रैति स संप्रदानम। देखिए पहला ये पूछा गया था और यहाँ पर ये ब्लैंक छोड़ दिया गया था, तो एक प्रश्न का उत्तर तो सीधा सीधा आपको यही मिल गया है। अब इसके अर्थ को जान लेते हैं। और हमने कारक प्रकरण में इसको पढ़ा भी था। क्या पढ़ा था कि दान क्रिया के कर्म के द्वारा, कर्म यहाँ पर ये देखिए कर्मणा, कर्म के द्वारा, और ये कर्म कौन सा है? दान आदि क्रिया का जो कर्म है उसके द्वारा जिसको क्या किया जाता है, यम यानी जिसको अभिप्रैति, अभिप्रैति यानी जिसको क्या किया जाता है, खुश किया जाता है, जिसको प्रसन्न किया जाता है, वह क्या होता है, संप्रदान होता है। उसकी हम क्या कर देते हैं, संप्रदान संज्ञा कर देते हैं। किसकी संप्रदान का संज्ञा कर देते हैं? जिसको हम हमारे उस कर्म के द्वारा, कौन से कर्म के द्वारा, दान के कर्म के द्वारा हम जिसको प्रसन्न कर रहे हैं, जिसको हम वह दान दे रहे हैं, जिसको उस दान से संबद्ध कर रहे हैं, उसकी हम संप्रदान संज्ञा कर देते हैं। देखिए, अर्थात दान के कर्म के द्वारा जिसको अपने अनुकूल किया जाता है वह संप्रदान होता है। कि आप जिसको भी दान दे रहे हैं, जाहिर सी बात है अगर किसी को हम कोई चीज देते हैं तो हमारे क्या हो जाता है, अनुकूल हो जाता है, तो उसकी हम क्या कर देते हैं, संप्रदान संज्ञा कर देते हैं। और इसी बात को एक अलग जो कुछ शब्दों में क्या कहा गया है कि दान क्रिया के कर्म के साथ कि जो करता है वह क्या कर रहा है, अपनी जो दान क्रिया का जो कर्म है यानी जो भी चीज वह दान में दे रहा है, कर्ता जिसे संबद्ध या युक्त करना चाहता है, हम अपना दान जिसे देना चाहते हैं, हम अपने दान से जिसे जोड़ना चाहते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, संप्रदान कहते हैं। ठीक है, संप्रदान से प्रश्न पूछा गया था। और वापस हम इसको समझ लेते हैं कि कर्मणा अपने कर्म के द्वारा, जो दान क्रिया का जो कर्म है उसके द्वारा हम जिसको युक्त करना चाहते हैं, जिसको प्रसन्न करना चाहते हैं, उसकी हम कौन सी संज्ञा कर देते हैं, संप्रदान संज्ञा कर देते हैं। याद रखेंगे, जब हमने कारक प्रकरण पढ़ा था, थोड़ा सा फ्लैशबैक में लेके जा रही हूं, जब हमने कारक प्रकरण पढ़ा था और जब हमने संप्रदान कारक पढ़ा था, तब वहां मैंने आपको बताया था कि ये दान ऐसा है जो देकर वापस नहीं लिया जाता। ठीक है, और मैंने आपको एक उदाहरण भी दिया था कि धोबी को वस्त्र देता है, तो वहां पर हमने चतुर्थी विभक्ति नहीं की थी, वहां हमने षष्ठी विभक्ति की थी कि रजकस्य वस्त्रम ददाति, धोबी को वस्त्र देता है क्योंकि हम तो धुलने धुलने के लिए वस्त्र दे रहे हैं ना, और वस्त्रों को हमको वापस लेना है, तो वो चीज हम देंगे, जो देंगे और देने के बाद जब हमने उसे वापस ले ली तो वह दान नहीं कहलाएगा। ये ऐसा कर्म है जिसको देने के बाद आप पुनः लेंगे नहीं। ठीक है, तो उसकी हम क्या कर देते हैं, संप्रदान संज्ञा कर देते हैं और चतुर्थी संप्रदाने, और जो संप्रदान होता है उसमें कौन सी विभक्ति होती है? दूसरा हमारा सूत्र चतुर्थी संप्रदाने, जो संप्रदान संज्ञा हम जिसकी कर रहे हैं, जिसको हम हमसे युक्त करना चाह रहे हैं, जिसको हम संप्रदान बना रहे हैं, उस संप्रदान में हम कौन सी विभक्ति का विधान करेंगे? चतुर्थी विभक्ति का विधान करेंगे। देखिए, अनभिहित अनुक्त संप्रदान में चतुर्थी विभक्ति होती है। अब यहाँ पर फिर इसको समझेंगे, अनभिहित कह लीजिए या अनुक्त कह लीजिए, तो शेष क्या बचा? उक्त। ठीक है, उक्त में चतुर्थी हो सकती है क्या? नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि उक्त में हमेशा कौन सी विभक्ति होती है? प्रथमा ही विभक्ति होती है। उक्त क्या होगा? यदि कर्ता है तो क्रिया भी कैसी होगी? उसके अनुसार चलेगी, यानी उसी पुरुष और उसी वचन की होगी, उसको हम क्या कहते हैं? उक्त कहते हैं। और यदि कर्म हमारा उक्त होगा, ठीक है, यदि कर्म हमारा उक्त है तो क्रिया भी हमारी कर्म के अनुसार उसी पुरुष और उसी वचन में चलेगी। और कर्म वाच्य वाले वाक्यों में ये यदि कर्म उक्त है तो हमारा कर्ता कौन सा हो जाएगा? तृतीया का हो जाएगा। और अगर कर्ता में बदल जाता है, उसमें अगर वह उक्त नहीं होता तो जाहिर सी बात है उसमें प्रथमा नहीं होगी। तो यहाँ पर ये कहने का क्या कह रहे हैं, संप्रदान जिसको आप बना रहे हैं वह हमेशा क्या होगा? अनुक्त होगा, यानी हमारे इस वाक्य में कर्ता कोई और होगा और यहाँ पर जो कारक होगा वह क्या होगा? अनुक्त होगा, यानी उसका क्रिया पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा उसके इस इसके अनुसार, यानी ये जो अनुक्त संप्रदान होगा इसके अनुसार हमारी क्रिया नहीं चलेगी। ठीक है, सीधी सी बात है। आप बहुत उक्त को मैं आपको बहुत डिटेल में पढ़ा चुकी हूँ। चलिए ये कुछ उदाहरण है जो हम देख लेते हैं। देखिए, राजा ब्राह्मण को गाय देता है। अब आप सीधा इस पहले वाक्य को समझने की कोशिश करिए। क्या कहा कि राजा ब्राह्मण को गाय देता है। अगर मैं ऐसा सीधा इसको ऐसे कर दूं, राजा देता है, तो क्या हो जाएगा? राजा ददाती। क्लियर? क्या दे रहा है? अगर इसमें कर्म भी, ये देखिए कर्म अगर मैं जोड़ दूं यहां पर तो क्या हो जाएगा? राजा गाम ददाती। हमारा वाक्य पूरा है। यहां पर ये जो राजा है किसका है? एक वचन का है, तो क्रिया भी हमारी किसके अनुसार चल रही है? एक वचन के अनुसार चल रही है। क्लियर? अब यहां पर बात क्या आई, किसको दे रहा है? ये देखिए किसको दे रहा है? ब्राह्मण को। यानी हम अपनी राजा, हमको छोड़िए आप तो राजा पे आइए कि जो राजा है अपने दान आदि जो कर्म है कि कौन सा क्या दान कर रहा है, दे रहा है तो क्रिया है, और जो कर्म उसका क्या है, गाय को दे रहा है वो। ठीक है, इसके द्वारा राजा किस किसको अपने से जोड़ना चाह रहा है? ब्राह्मण को जोड़ना चाह रहा है। राजा किसको दान दे रहा है? राजा विप्र को दे रहा है। तो जो विप्र है वह क्या हो गया? अनुक्त हो गया।
इसका, इससे कोई ददाती से इसका कोई संबंध नहीं है। संबंध इस, इस सेंस में नहीं, क्योंकि देने का काम कौन कर रहा है? राजा कर रहा है। ब्राह्मण तो सिर्फ क्या कर रहा है, उस दान को स्वीकार कर रहा है, ठीक है। इसलिए विप्र क्या कहलाएगा? अनुक्त कहलाएगा। और राजा क्या है? उक्त है। उक्त यानी क्योंकि राजा के अनुसार क्या चल रही है? क्रिया चल रही है, ठीक है। आ गया समझ में? ये जो अनुक्त कहा गया है इसमें हम चतुर्थी विभक्ति कर रहे हैं, तो अनुक्त हमारे लिए क्या है? विप्र है, ब्राह्मण है। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं। देखिए एक उदाहरण और देख लेते हैं कि भामाशाह प्रताप को धन देता है। सब जानते हैं कि महाराणा प्रताप को भामाशाह ने क्या दिया था? धन दिया था, जिससे वो अपनी स्थिति कुछ सुधार सके और मुगलों के खिलाफ वापस अपनी मुहिम को छेड़ सके, है ना। तो यहाँ पर क्या है, भामाशाह और ये ददाती, ठीक है, दे रहा है, क्या दे रहा है? धन। धन से युक्त कर रहा है, उसका जो कर्म है वह क्या हो गया? धन को देना हो गया। अब जो आपका भामाशाह है वह धन किसको दे रहा है? प्रताप को दे रहा है। तो प्रताप में हम क्या कर देंगे, इसकी हम सबसे पहले संप्रदान संज्ञा कर देंगे, और संप्रदान संज्ञा जिसकी हम कर देते हैं उसमें चतुर्थी संप्रदाने सूत्र से चतुर्थी विभक्ति का विधान कर देते हैं। तो प्रतापाय, इसमें प्रताप में कौन सी विभक्ति हो गई है? चतुर्थी विभक्ति हो गई है, और ये हमारा क्या है? अनुक्त है, ठीक है। देखिए पिता पुत्र को फल देता है। पिता क्या कर रहा है? पुत्र को फल देने का काम कर रहा है। तो फल के द्वारा अपने से पिता किसको जोड़ना चाह रहा है? पुत्र को जोड़ना चाह रहा है। तो पुत्र में चतुर्थी विभक्ति का विधान हो जाएगा, क्या हो जाएगा? पुत्राय, ठीक है, सिंपल। अब आप समझ गए होंगे। चलिए थोड़े से और उदाहरण देख लीजिए। माँ बालक को दूध देती है, तो माँ क्या कर रही है? देती है, तो ये तो अपना क्या हो गया? कर्ता उक्त हो गया। किसको संबद्ध कर रही है? बालक को। तो बालिकाएं, इसमें क्या हो जाएगी? चतुर्थी विभक्ति हो जाएगी। और दूध चूंकि देने का काम जो दे रहा है, कर्म क्या है हमारा? दूध देना है। देखिए माता बालिका, इसमें चतुर्थी विभक्ति हो गई, दुग्धम ददाती। अगला देखिए, सूर्य को जल देता है। अब यहाँ पर करता नहीं है, ये सूर्याय हो जाएगा, जलम हो जाएगा, ददाती हो जाएगा। कौन है? कोई भी हो सकता है, सह भी हो सकता है, श्यामह भी हो सकता है, रामह भी हो सकता है। अब मेरे ख्याल से इतना थोड़ा सा स्तर आपका बढ़ गया होगा कि आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर अगर कर्ता नहीं भी है तो भी हमें कर्ता यहाँ पर मानना पड़ेगा, नहीं दिया गया है कोई बात नहीं है। तो सूर्य को जल देता है तो सूर्याय जलम ददाती। ये वाक्य देने का सिर्फ इंटेंशन ये है कि आपके सब तरह के जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो क्लियर हो जाएं कि अगर कर्ता नहीं है तो आप ये सर्च ना करो, अरे आप ये सर्च करें कि अरे सूर्य को हम कर्ता मान लें। नो, आपको ऐसा नहीं करना है, आपको अपने विवेक से काम लेना है। अब आपको देखना है कि सूर्य को किसको दिया जा रहा है जल, सूर्य को, मैं अगर सूर्य को जल दे रही हूँ या आप सूर्य को जल दे रहे हैं तो देने वाले कौन है? आप। तो कर्ता उक्त कौन हुए? आप हुए। ठीक है, देने का कार्य हम किसको कर रहे हैं? सूर्य को दे रहे हैं, हमारे जल अर्पण करने का कार्य कर रहे हैं, उससे हम किसको युक्त करना चाहते हैं? सूर्य को। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं। शिष्यों को पुस्तक देता है, तो कौन देगा शिष्यों को पुस्तक? गुरु ही देगा, जाहिर सी बात है। अगर गुरु नहीं है तो आप गुरु को यहाँ पर प्लांट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब यहाँ पर बहुत सारे जो हैं शिष्य हैं, तो बहुवचन का प्रयोग होगा। देखिए बच्चों, बिल्कुल ध्यान से हमें वाक्य को देखना है। अगर हमें अनुवाद आ, के वाक्य आ जाते हैं तो एक वचन बहुवचन बिल्कुल अशुद्धि संशोधन, ये ऐसा है कि इसमें आप एक वचन और बहुवचन में गच्चा खा जाते हैं ना। शिष्याय भी दिया होगा और शिष्य भी, भी दिया होगा, लेकिन हमें देखना है यहाँ पर एक शिष्य की बात नहीं हो रही है, बहुत सारे शिष्यों की बात हो रही है। तो क्या हो जाएगा? शिष्येभ्य पुस्तकम ददाती। अगर पुस्तकें होता, अगर यहाँ पर पुस्तकें होता तो क्या हो जाता फिर? पुस्तकानि ददाती, तब बहुवचन में हो जाती। लेकिन एक ही पुस्तक, बहुत सारे ग्रुप है, उसको एक पुस्तक दे दी कि आप लोग इस बुक, इस बुक से, एक बुक से आप लोग पढ़िए। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला हमारा जो आ, सूत्र है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्रियया यम अभिप्रैति सो अपि संप्रदानम। यानी अब तक पिछले वाले सूत्र में इसकी जगह क्या था? कर्मणा, यानी कर्म के द्वारा हम क्या कर रहे हैं, जिसको हमारे उससे दान आदि कर्म से संबद्ध करना चाह रहे हैं उसमें संप्रदान है। लेकिन यहाँ पर बात किसकी हो रही है? क्रिया के द्वारा, कि क्रिया के द्वारा भी यदि आप किसी को अपने उससे संबद्ध करना चाह रहे हैं तो उसमें भी हम क्या कर रहे हैं, सो अपि, वह भी संप्रदान संज्ञक होता है। यानी अपनी क्रिया से भी यदि आप किसी को अपने से जोड़ रहे हैं तो वह भी संप्रदान संज्ञा होगी। उसके भी देखिए, क्रिया के द्वारा जिसको खुश किया जाए या जिसको अनुकूल किया जाए वह भी संप्रदान होता है। अभी मैंने आपको बताया कि पिछले वाले सूत्र में हमने क्या पढ़ा कि कर्म के द्वारा, कि हमने कोई चीज थी, है ना, कोई चीज है वो हमने दे दी, दान आदि हमने कर्म किया, उसके द्वारा, उस गाय के द्वारा, उस धन के द्वारा हमने क्या किया, आ, सामने वाले को जो भी है उसको हमने अपने से युक्त किया, उसको प्रसन्न किया, तो हमने उसको संप्रदान बना दिया। लेकिन जरूरी नहीं है कि कर्म के द्वारा आप अपनी क्रिया के द्वारा भी सामने वाले को प्रसन्न कर सकते हैं। यदि क्रिया के द्वारा भी यदि आप सामने वाले को जोड़ रहे हैं तो क्या हो जाएगी, उसको उसकी हम संप्रदान संज्ञा कर देंगे। अर्थात यदि कर्ता, देखिए ध्यान से सुनिए, यदि कर्ता कर्म के साथ नहीं अपितु तो क्रिया के साथ, किसके साथ? कर्म के साथ नहीं। कर्म का तो हमने पढ़ लिया, धन दे दिया, उसको पुस्तक दे दी, उसको फल दे दिया, बहुत सारी चीजें दे दी, लेकिन अब ऐसा उसने क्या किया कि क्रिया के साथ किसी को उद्देश्यत्वेन, देखिए उद्देश्यत्व उद्देश्य, किसी उद्देश्य को नजर रखते हुए वह क्रिया की गई है, से संबद्ध करना चाहता है, तो उसकी भी संप्रदान संज्ञा होगी। अब मैं आपको एक ऐसा इसका सटीक उदाहरण दूंगी जिससे कि आप बिल्कुल आपके एकदम ये समझ में आ जाएगा। देखिए, स्वच्छता अभियान चला हमारा, है ना, अभी भी चल रहा है स्वच्छता मिशन के नाम से। तो आपने देखा होगा रेलवे जो प्लेटफॉर्म्स हैं या बहुत सारी जगह, सार्वजनिक जगह या रोड पर आपने देखा होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी झाड़ू लगा रहे हैं। देखा आपने बहुत सारी जगह बहुत स्वच्छता को अभी हमारे उसमें इस जो ये स्वच्छता का जो मिशन है उसको बहुत हाई उसमें रखा गया है। आप ये मान लीजिए एक पायलट प्रोजेक्ट की तरह इसको देखा जा रहा है कि नहीं, हमें हमारे भारत को बिल्कुल स्वच्छ भारत अभियान हमें चलाना है। तो उसमें नरेंद्र मोदी जी स्वयं क्या कर रहे हैं, झाड़ू लगा रहे हैं। बड़े बड़े मंत्रीगण लगा रहे हैं, है ना, राजस्थान में भी बड़े बड़े मंत्रीगण लगा रहे हैं, हर जगह लगा रहे हैं। तो क्या आ, उनका काम झाड़ू लगाना है? नहीं, उन्होंने एक क्रिया करी है झाड़ू लगाने की, और उस झाड़ू लगाने से मतलब स्वच्छता बनाने की, सफाई करने की, और उस एक अभियान की वजह से वह जनता को अपने साथ क्या करना चाहते हैं, जोड़ना चाहते हैं। ठीक है, तो क्या हुआ, जैसे कोई भी काम है, एकदम से बच्चा डर जाता है, कोई सा भी, अरे नहीं नहीं मेरे से नहीं होगा, तो पेरेंट्स पहले उसको खुद करके दिखाते हैं। तो उस क्रिया के द्वारा वह क्या कर रहे हैं, अपने बच्चे को उससे जोड़ रहे हैं। ठीक है, आ, ऐसे ही शिष्य यदि कोई काम करने में नहीं नहीं सर मुझसे तो नहीं होगा, तो गुरु क्या कर रहा है, पहले उस कार्य को कर रहा है और फिर खुद हट जाएंगे और फिर बाकी उस काम को कौन करेगा, स्टूडेंट्स करेंगे। तो यहाँ पर क्रिया के द्वारा क्या कर रहे हैं, सामने वाले को अपने से युक्त कर रहे हैं, और एक उद्देश्य है इसके पीछे, क्या है, एक उद्देश्य है। तो जिसको आप अपनी क्रिया के द्वारा जोड़ रहे हैं, जिसको प्रसन्न कर रहे हैं, जिसको युक्त कर रहे हैं, जिसको संबद्ध कर रहे हैं, उसमें भी क्या होगा, उसकी भी हम संप्रदान संज्ञा करेंगे। देखिए उदाहरण देखते हैं कि गुरु शिष्य के लिए झाड़ू लगाता है। गुरु किसके लिए? अब इसका मतलब ये नहीं है कि शिष्य आएगा यहाँ बैठेगा तो मैं शिष्य के लिए सफाई कर दूं, नो, बिल्कुल इसका ऐसा मतलब नहीं है। इसका मतलब ये है, आपने देखा होगा एस यू पी डब्ल्यू में चलते हैं, बहुत सारे अभियान चलते हैं, तो वहां पर जो अपना पर्यावरण दिवस मनाते हैं उस दिन भी, तो गुरु पहले उसको करेगा, झाड़ू लगाएगा, बच्चा उसको देखेगा और फिर बच्चा गुरु हट जाएगा और बच्चा उसकी जगह आ जाएगा, रिप्लेस हो जाएगा और फिर बच्चे झाड़ू लगाएंगे ना। यहाँ पर शिष्य के लिए झाड़ू लगाने का मतलब ही यही है कि गुरु अपनी क्रिया के माध्यम से उसको जोड़ना चाह रहा है। ठीक है, तो देखिए गुरु, तो ये आपका जो है क्या कर रहा है, झाड़ू लगा रहा है, तो मार्जनम करोति, ये उसकी क्रिया हो गई। और क्रिया कौन कर रहा है, गुरु। लेकिन यह क्रिया किसके लिए की जा रही है, शिष्यों के लिए की जा रही है। तो क्या हो गया, शिष्य, बहुत सारे शिष्य हैं। ठीक है, चलिए आगे समझ में आगे देखिए दूसरा उदाहरण भी एक है इसका कि बच्चे को दूध पिलाने के लिए माता जो है स्वयं दूध पीती है। आपने देखा होगा, आप लोग सब इस फेज से गुजरे होंगे हम लोग देखते हैं, ये एक दैनिक जीवन का उदाहरण मैंने यहाँ पर लिया है जिससे कि आपको बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए। बच्चा दूध नहीं पी रहा है और मम्मी उसको क्या कर रही है, नहीं नहीं बेटा ले पी ले, ले देख मैं भी पीती हूँ, तो खुद पीती है उसके सामने, और उसको देखकर बच्चा बच्चा क्या करता है, अनुकरण करता है। बच्चा अनुकरण से ही तो सीखता है। और जैसे ही मम्मी ने दूध पिया, बेटा जी ने भी दूध पी लिया, है ना। सब्जी है, सब्जी उसको मिर्ची लग रही है, वो नहीं खा पा रहा है, तो मम्मी पहले खुद खा रही है, बच्चा देख देख कर सीखता है, मम्मी ने खाई और उसको खिलाई, ठीक है। बच्चा सो नहीं रहा है तो माँ उसको क्या कर रही है, उसको अपने पास सुला रही है, तो माता उसको सुलाने के लिए स्वयं सो रही है। आप देखिए, तो अपनी क्रिया के द्वारा वह अपने पुत्र को क्या कर रही है, सुलाना चाह रही है, ठीक है। देखिए, तो जो माता है वह क्या कर रही है, पयः पिबती, दूध पी रही है, लेकिन किसके लिए पी रही है, बालिकाए, बालक के लिए, ठीक है। ये नहीं कि बालक नहीं पी रहा इसलिए मैंने पी लिया, उसका मैं पी जाती हूँ, यहाँ पर वो भाव नहीं है। यहाँ पर भाव क्या है कि मुझे देखकर मेरा बच्चा भी दूध पिएगा। तो सीधा सीधा हम क्या कह सकते हैं कि जब हम अपनी क्रिया के द्वारा क्या करते हैं, किसी सामने वाले को प्रसन्न करते हैं या अपनी क्रिया के द्वारा अपनी क्रिया से उसको जोड़ना चाहते हैं, उसको सम्मत करना चाहते हैं, तो उसकी भी हम क्या कर देते हैं, संप्रदान संज्ञा कर देते हैं। और संप्रदान संज्ञा करने के बाद हम उसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। जी ये आ गया आपका इंपॉर्टेंट सूत्र, रुच्यर्थानाम प्रियमाणः, ठीक है। देखिए ये आंसर बनेगा आपका जो अभी विगत परीक्षाओं में प्रश्न पूछे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र है। क्या कहा यहाँ पर देखिए, रुचि अर्थक जो धातुएं हैं, पसंद आना अर्थ वाली, रुचि से मतलब किसी को जैसे साइकिलिंग में इंटरेस्ट है, किसी को डांस में इंटरेस्ट है ना, किसी व्यक्ति की जिस चीज में क्या है रुचि होती है, तो रुचि अर्थ वाली जो धातुओं का प्रयोग होने पर जिसे रुचिकर लगे, यानी जिसको कोई चीज अच्छी लग रही है, जैसे यदि आपको पुस्तक पढ़ना पसंद है तो आपको पुस्तक पढ़ना किसको रुचिकर लग रही है, आपको रुचिकर लग रही है। जैसे आपको रसगुल्ले खाना बहुत पसंद है, रसगुल्ले सुनते ही मुंह में पानी आ गया, तो ये जो आ, रसगुल्ले किसको पसंद है, आपको। तो क्या कहा यहाँ पर देखिए, जिसे रुचिकर लगे, यानी जिसे कोई चीज अच्छी लगती है या जो प्रसन्न होता है खाने के बाद, उसको जो प्रसन्न होता है प्राप्त करने के बाद, यानी कोई रुचि का काम हमारे सामने हो रहा है और उस काम से हमें क्या मिल रही है, प्रसन्नता मिल रही है, उस कारक की संप्रदान संज्ञा होती है। ये देखिए प्रसन्न, प्रियमाण, प्रियमाण का मतलब क्या होता है, प्रसन्न होना। तो जो प्रसन्न होता है, जिसको रुचिकर लगता है, उसको हम प्रियमाण कहते हैं। आ गई बात समझ में? प्रियमाण किसको कहते हैं? जिसको कोई वस्तु अच्छी लगे या किसी वस्तु में उसकी रुचि हो, तो उस वस्तु को कर करके, उस कार्य को कर करके, उस फल को खा करके क्या होता है, सामने वाला व्यक्ति जो उस कार्य को कर रहा है प्रसन्न होता है, है ना, प्रियमाण, उसको हम प्रियमाण कहते हैं। क्लियर? देखिए जैसे हरये रोचते भक्ति, हरि को क्या अच्छी लगती है? भक्ति अच्छी लगती है। हरि जो भगवान को प्रसन्न करना चाहता है और हरि बैठ गया भक्ति करने तो उसको क्या अच्छी लगती है? भक्ति करना अच्छी लगती है। तो यहाँ पर प्रियमाण क्या हो गया? हरि हो गया। और जो प्रियमाण हो गया उसकी हमने संप्रदान संज्ञा कर दी और उसमें चतुर्थी संप्रदान से हमने चतुर्थी विभक्ति, तो हरि में चतुर्थी विभक्ति क्या हो जाएगी? हरये। देखिए बालक को लड्डू रुचिकर लगते हैं, बालक को क्या मोदक अच्छे लगते हैं। ठीक है, गणेश जी को मोदक देखते ही गणेश जी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं कि उनको मोदक बहुत पसंद है, तो गणेशाय हो जाएगा। ठीक है, तो जिसको तो प्रियमाण हमारे लिए क्या हो गया यहाँ पर? बालक। क्यों? क्योंकि बालक को क्या किसमें रुचि है? उसको मोदक में रुचि है और मोदक खा के उसको क्या हो रही है? प्रसन्नता प्राप्त हो रही है। तो प्रियमाण कौन है हमारा? बालक है। ठीक है, बालिका इसमें हमने चतुर्थी विभक्ति कर दी है। अगला देखते हैं, बालक को खांड अच्छी लगती है, तो ये देखिए प्रियमाण क्या हो गया? बालक और खांड, खंड शर्करा अच्छी लगती है ना, रोचते। छात्र को पुस्तक अच्छी लगती है। आप जैसे विद्यार्थी जो पढ़ना चाहते हैं आपको क्या अच्छी लगती है? पुस्तक में आपको बहुत इंटरेस्ट है, तो पुस्तक तो आपका क्या हो गया? इंटरेस्ट की चीज जिसमें आपको रुचि है, तो पुस्तकम रोचते, और आप लोग क्या हो जाएंगे? प्रियमाण हो जाएंगे। ठीक है, छात्राएं। मोहन को चॉकलेट अच्छी लगती है। ठीक है, चॉकलेट सुनते ही फिर मुंह में पानी आ गया और आप लोग डेयरी मिल्क, सिल्क, पता नहीं क्या क्या आपके जहन में दिखने लग गई, अरे काश होती। तो मोहन को क्या लगती है? चाकलेहम रोचते। किसको? मोहन को। तो प्रियमाण क्या हो गया? मोहन, उसमें हमने चतुर्थी विभक्ति कर दी। चलिए हमारा अगला सूत्र है क्रुद्ध। देखिए क्रुद्ध, द्रोह, ईर्ष्या, असूया, ऐसी अर्थ वाली धातु, ये देखिए ये भी प्रश्न आया था। यम प्रति कोप, जिसके प्रति कोप किया जाए उसमें चतुर्थी विभक्ति होती है। जिसके प्रति क्रोध किया जाए, जिसके प्रति द्रोह किया जाए, जिसके प्रति ईर्ष्या हो, जिसके प्रति असूया हो, उसके प्रति, है ना, जिसके प्रति उसकी हम उसको क्या करते हैं, उसको हम संप्रदान बना देते हैं, उसकी हम संप्रदान संज्ञा कर देते हैं और संप्रदान संज्ञा करने के बाद उसमें हम चतुर्थी विभक्ति का विधान करते हैं। देखिए क्रोध, द्रोह, ईर्ष्या, असूया अर्थ वाली धातुओं का प्रयोग होने पर जिसके प्रति क्रोध दिखाया जाए उसकी संप्रदान संज्ञा होगी। पिताजी आए और उन्होंने आके किस पे क्रोध दिखाया? बेटे पर क्रोध दिखाया, तो आप उस बेटे में क्या हो जाएगी, पुत्र में क्या हो जाएगी? चतुर्थी विभक्ति हो जाएगी। पहले हम उसको संप्रदान बनाएंगे, उसकी पहले हमने क्या करी, संप्रदान संज्ञा करी, और संप्रदान संज्ञा जिसकी हो जाती है चतुर्थी संप्रदान सूत्र से हम उसमें चतुर्थी विभक्ति का विधान करते हैं। देखिए आगे चलते हैं। देखिए जैसे असुरः असुर क्रुद्धयति, ये देखिए अपना आप में पूरा वाक्य है। असुर क्या कर रहा है? क्रोध कर रहा है। किसके प्रति क्रोध कर रहा है? हरि के प्रति क्रोध कर रहा है, भगवान के प्रति क्रोध कर रहा है, है ना। तो किस पर? जिसके प्रति। ये देखिए तो किसके प्रति, इस हरि को हमने क्या कर दी है, संप्रदान संज्ञा हमने इसकी कर दी है और संप्रदान संज्ञा करने के बाद इसमें हमने चतुर्थी विभक्ति का विधान कर दिया है। देखिए ध्यान रखेंगे, यम प्रति कोप, यहाँ से आप आंसर, जब हम विगत परीक्षा वाले प्रश्न सॉल्व करेंगे तो ये आंसर है आपका, ठीक है। तो हरि पर, किस पर क्रोध हो रहा है, किसके प्रति क्रोध किया जा रहा है, हरि के प्रति क्रोध किया जा रहा है, तो हरि में हमने क्या कर दी है, चतुर्थी विभक्ति कर दी है। देखिए रावण राम से द्रोह करता है। रावण किससे किससे द्रोह रख रहा है, किससे द्रोह, क्रोध एक सी ही बात है, ठीक है, बैर रखना होता है द्रोह। तो किससे रख रहा है, किसके प्रति रख रहा है, राम के प्रति रख रहा है। तो राम में हमने यहाँ पर क्या कर दी है, संप्रदान संज्ञा कर दी है। देखिए अगला उदाहरण देखते हैं। राजा दुष्टों पर क्रोध करता है, राजा नृपः, और ये क्या हो जाएगा इसका, क्रुद्धयति। ये आपका वाक्य अपने आप में पूरा है। अब किसके प्रति, यम प्रति कोपः, जिसके प्रति कोप किया जा रहा है, जिसके प्रति द्रोह किया जा रहा है। तो राजा किसके प्रति क्रोधित है, दुष्टों के लिए क्रोधित है, दुष्टों के प्रति वह क्रोधित है। तो इस दुष्ट व्यक्ति में क्या हो जाएगी, संप्रदान संज्ञा यहाँ पर हो जाएगी। चूंकि दुष्टों बहुवचन है, ये देखिए दुष्टों बहुवचन है, तो हम क्या करेंगे, दुष्टेभ्य दुर्जनेभ्य। पुलिस चोरों पर क्रोध करती है। जाहिर सी बात है, चोरी अगर करेंगे तो चो, चोरी जो करना है नैतिक कार्य थोड़ी है, अनैतिकता का कार्य है। तो अगर कोई भी अनैतिक कार्य करेगा और उससे पब्लिक को पीड़ा होगी तो जाहिर सी बात है चोरों पर क्रोध तो आएगा ही आएगा। तो आरक्षकः क्रुद्धयति, किसके प्रति, चोरों के प्रति, तो चौरेभ्य। दुर्जन सज्जनों से द्रोह करते हैं। हमेशा बुरे व्यक्ति जो हैं उनको अच्छे व्यक्ति क्या करते हैं, बुरे ही लगते हैं। तो जो दुर्जन व्यक्ति हैं वो किसके प्रति, सज्जनों से, सज्जनेभ्य द्रोहयंती। देखिए ध्यान से समझिए, यहाँ पर दुर्जन द्रोह करते हैं, ये किसका वाक्य है, बहुवचन का, ठीक है। कर्ता भी हमारा क्या हो जाएगा फिर, बहुवचन। ये देखिए दुर्जन करते हैं, बहुवचन है तो कर्ता दुर्जनः, तो यहाँ पर क्रिया क्या हो गई, द्रोहयंती, बहुवचन की हो गई। और किस पर, ये भी हमारा बहुवचन है, तो सज्जनेभ्य। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं। मूर्ख गुणियों से ईर्ष्या करते हैं। जो मूर्ख व्यक्ति हैं वह हमेशा गुणवान व्यक्तियों से क्या करते हैं, ईर्ष्या करते हैं। तो मूर्खः गुणिभ्यः ईर्ष्यन्ति। विनोद पुत्र में दोष निकालता है, असूयति, असूया का मतलब क्या ना, मीन में निकालना है ना। तो विनोद, विनोदः किसमें, अपने पुत्र में निकाल रहा है, पुत्र के प्रति वह असूया का भाव रख रहा है, तो पुत्राय असूयति। कर्ण अर्जुन से द्रोह करता है। कर्ण किससे द्रोह कर रहा है, अर्जुन से। तो संप्रदान संज्ञा किसकी हो जाएगी, अर्जुन की, अर्जुनाय द्रोह्यति। देखिए इसको समझिए, इंपॉर्टेंट। जिसके प्रति क्रोध किया जाए, द्रोह किया जाए, ईर्ष्या की जाए, असूया की जाए, उसकी संप्रदान संज्ञा करते हैं। क्लियर। और संप्रदान चतुर्थी से हम उसमें क्या करते हैं, चतुर्थी विभक्ति का विधान करते हैं। लेकिन यदि क्रुद्ध द्रुह इनसे पूर्व यदि उपसर्ग आ जाए, इनसे पूर्व ये दो धातुएं ऐसी है, यदि इनसे पहले क्या हो जाए, कोई उपसर्ग यदि आ जाए तो जिसके प्रति कोप हो उसकी कर्म संज्ञा करते हैं। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऐसे कंफ्यूजिंग वाले जो क्वेश्चन एग्जामिनर देता ही देता है, उधर से वो चतुर्थी विभक्ति वाला भी दे देगा और ये द्वितीय विभक्ति वाला भी दे देगा, और आपको वहां पर छांटना होगा कि कौन सा वाक्य सही है। ठीक है, तो अगर खाली क्रुद्ध, द्रुह, ईर्ष्या और असूया का प्रयोग हो रहा है, क्रुध्यति, ईर्ष्यति, असूयति, ठीक है, तब आप सीधा सीधा चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करेंगे। लेकिन यदि क्रुद्ध और द्रुह से पूर्व यदि कोई उपसर्ग आ जाता है तब आप वहां पर क्या करेंगे, कर्म संज्ञा करेंगे। किसकी? वही सेम जिसके प्रति क्रोध किया जा रहा है, तो कर्म संज्ञा कर देंगे। देखिए असुरः, असुर और अभिक्रुध्यति, क्रोधित होते हैं किसके प्रति, हरि के प्रति। तो यहाँ पर देखिए क्रुद्ध से पहले क्या लग गया है, ये अभि उपसर्ग लग गया है, इसलिए जिसके प्रति क्रोध, वहां पर हमने क्या करा था, हरये करा था, और वहां पर यहाँ पर क्या था, क्रुध्यति था। ठीक है, तब चतुर्थी होगी। लेकिन यदि इसके पहले उपसर्ग लग गया तो इसमें क्या हो जाएगी, कर्म संज्ञा हो जाएगी। और आपको पता है कर्म संज्ञा जब हम करते हैं तो कर्मणि द्वितीय सूत्र से हम उसमें द्वितीय विभक्ति का विधान करते हैं। ठीक इसी तरह असुरः हरिम अभिद्रुयति, सेम वही उदाहरण है। चलिए अगला हमारा सूत्र देखते हैं हम, धारेर उत्तम ऋणः। उत्तम ऋण वाला आया था, ये शब्द आया था, ये देखिए, ठीक है, ध्री धातु है ना, ध्री यानी धारी यानी धारण करना, धातु का प्रयोग यानी कोई चीज धारण की है। ठीक है, अब समझिए कैसे, ये कहां पर आएगा, सिर्फ और सिर्फ ये ऋण के प्रसंग में कि आपने किसी से ऋण लिया तो उत्तम ऋण किसको कहते हैं, ये देखिए आपका आंसर आ गया यहाँ पर, ऋण देने वाला, जो आपको ऋण दे रहा है। यदि राम श्याम को क्या देता है, ऋण देता है, तो राम की संप्रदान संज्ञा हो जाएगी। उत्तम ऋण कौन होगा यहाँ पर, उत्तम ऋण कौन होगा, राम होगा। जो भी ऋण देने का कार्य कर रहा है वह उत्तम ऋण होगा। देखिए उसकी संप्रदान संज्ञा होगी। देखिए देवदत्ताय, देवदत्त क्या करता है, शतम धारयति, सौ रुपए धारण करता है। अब वो उससे धारण करता है, धारण करने का मतलब ये नहीं कि स्वयं धारण कर रहा है, यहाँ पे ध्री धातु भी हो गई, दो बातें कही गई यहाँ पर, ध्री धातु हो तो ध्री धातु का प्रयोग यहाँ पर हो गया, और जो ऋण देने वाला है उत्तम ऋण हो गया, ये उत्तम ऋण हो गया। और यहाँ पर कौन हो गया, हो सकता है कोई राम भी हो, तो राम जो है वो देवदत्त से क्या करता है, सौ रुपए धारण करता है। तो यहाँ पर कर्ता वापस पिछले जैसे हमने किया है उसकी जैसे क्या है, साइलेंट है। साइलेंट का मतलब ये नहीं कि कर्ता यहाँ पर नहीं है, कर्ता यहाँ पर है, वो आपको यहाँ पर मानना पड़ेगा। तो राम किससे, देवदत्त से सौ रुपए धारण करता है। तो यहाँ पर जो सौ रुपए देने का कार्य है, राम को सौ रुपए देने का कार्य कौन कर रहा है? देवदत्त कर रहा है। तो जो ऋण दे रहा है उसकी हम संप्रदान संज्ञा करेंगे। देखिए, देवदत्त से सौ रुपए धारण करता है अर्थात ऋण लेता है। जो राम है वह किससे? देवदत्त से सौ रुपए धारण कर रहा है। तो यहाँ धारी के प्रयोग में देवदत्त क्या है? उत्तम ऋण है, अतः उसकी संप्रदान संज्ञा होकर के चतुर्थी हो जाती है। सिंपल सा है, मैंने आपको बता दिया। अगला जो सूत्र है वो देखते हैं हमारा, तादर्थे चतुर्थी वाच्या। क्या कहा? तादर्थे, इसको समझिए। तादर्थे का मतलब क्या है? यह उसके लिए है। कोई भी चीज, ये देखिए तादर्थ्य उसके लिए, यानी कोई भी चीज है ये क्या है? उसके लिए है। इस अर्थ में जिसके लिए कोई वस्तु हो, यानी जैसे समझ लीजिए ये है, ये आपका जो है कंगन है, तो इसके लिए क्या होगा? सोना होगा। तो सोना किसके लिए है? कंगन के लिए। सोना किसके लिए है? आभूषण के लिए। ठीक है, तो जिसके लिए कोई चीज हो तो उसमें हम क्या करते हैं? चतुर्थी विभक्ति का विधान करते हैं। देखिए, खूंटे के लिए लकड़ी, खूंटा जानते हो ना, एक जिसपे खूंटा सा हो, जिसपे गाय उसको भैंस को बांध देते हैं, ठीक है, कोई भी चीज खूंटा, तो, तो उस खूंटा बनेगा किस चीज से? लकड़ी से बनेगा। तो खूंटे के लिए क्या है? लकड़ी है। तो किसके लिए? खूंटे के लिए। तो ये देखिए यूपाय दारू, लकड़ी तो है ही। आगे चलते हैं। देखिए, अभी मैंने आपको उदाहरण दिया था कुंडल के लिए सोना, कंगन का उदाहरण दिया था, कंगन के लिए सोना, सोना तो है लेकिन किसके लिए? ये देखिए, यह उसके लिए है, यह क्या हो गया? सोना। उसके लिए, किसके लिए? कुंडल के लिए। तो जिसके लिए कोई वस्तु हो, तो यहाँ पर ये जो सोना है वो किसके लिए है? कुंडल के लिए। तो जिसके लिए, कुंडल के लिए क्या है? सोना है। तो जिसके लिए में क्या हो जाएगी, उसकी हम संप्रदान संज्ञा कर देंगे और चतुर्थी विभक्ति का विधान कर देंगे। तो कुंडल के लिए तो कुंडलाय हिरण्यम, हिरण्य समझते हैं सोना। आभूषण के लिए सोना, आभूषण बनवाने हैं बहुत सारे, उसके लिए गोल्ड की आवश्यकता है। अभी आपने देखा ही होगा, गोल्ड खरीद के शादियों का सीजन चल रहा है और शादियों के सीजन में जो है स्वर्ण के आभूषण बनवाए जाते हैं। तो आभूषण के लिए किस चीज की आवश्यकता है? सोने की। तो स्वर्णम आभूषणाय। धन है किसके लिए है? दान के लिए, तो दानाय धनम। भक्ति ही, भक्ति है किसके लिए है? मोक्षाय, मोक्ष के लिए। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। उदाहरण देखिए पूछ सकते हैं कि कौन से सूत्र का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। तो कोई वस्तु है वह किसके लिए है, जिसके लिए है, उस जिसके लिए में हम संप्रदान संज्ञा करके उसमें चतुर्थी विभक्ति का विधान करेंगे। चलिए और उदाहरण देख ले, देख लेते हैं इसके। मुक्ति के लिए क्या करता है? हरि को भजता है।
तो हरि है, हरि किसके लिए है? मुक्ति के लिए। हरि का भजन किसके लिए है? सिर्फ और सिर्फ मुक्ति के लिए। मोक्ष हम मोक्ष हम चाहते हैं, मोक्ष प्राप्ति सब हर व्यक्ति चाहता है, उसके लिए क्या करना पड़ेगा? हरि को भजना पड़ेगा। जाहिर सी बात है, तो मुक्ति के लिए हरि को भजता है। देखिए, शक्ति किसके लिए है? रक्षा करने के लिए। ताकतवर व्यक्ति है, ठीक है, और सब बचाओ बचाओ की आवाज नहीं आई और वो व्यक्ति पहुंच गया वहां पर, तो उसकी जो शक्ति है किस काम में आई? रक्षा करने के काम आई। तो रक्षणाय शक्ति ही अस्ति। काव्य यश के लिए, काव्य की रचना किसी ने, बहुत अच्छे जो राइटर्स हैं आपने देखा होगा, कालिदास है, बहुत सारे हमारे संस्कृत साहित्य में बहुत फेमस राइटर्स हैं। उस काव्य की रचना करने से आप देखिए आज वो जीवित नहीं है, लेकिन उनका नाम आज भी जीवित है कि आज भी हम उनके ग्रंथों को क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं। इसका मतलब काव्य किसके लिए है? यश के लिए है। तो काव्यम यशसे, ठीक है, चतुर्थी विभक्ति में क्या हो जाएगा? यशसे। विद्या किसके लिए है? ज्ञान के लिए, तो ज्ञानाय विद्या। चलिए अगला हमारा सूत्र हम बढ़ते हैं आगे। देखिए, नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा अलम वसट, इन सब के योग में क्या करते हैं? चतुर्थी विभक्ति का विधान करते हैं, यानी उपपद विभक्ति की तरफ हम बढ़ गए हैं, अग्रसर हो गए हैं। ये ये शब्दों का जब प्रयोग होगा तब हम क्या करेंगे? चतुर्थी विभक्ति का विधान करेंगे। देखिए, नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा अलम वसट। नमः यानी नमस्कार करना, स्वस्ति जो है कल्याण की भावना कहते हैं, तुम्हारा कल्याण हो। स्वाहा ये जब जब भी हम वो करते हैं आपका अग्नि वग्नि में यज्ञ वगैरह करते हैं, तो जब हम वो हवि का जो दान वगैरह देते हैं उसको स्वाहा बोलते हैं। पितरों के लिए जो किया जाता है स्वाहा, उसको हम जो मतलब जो भी हवि आदि का तर्पण वगैरह करते हैं उसको हम स्वधा बोलते हैं। वसट भी आहुति के रूप में ही योग होता है, युक्त होता है। और अलम का यहाँ पर मतलब है पर्याप्त। तृतीया में भी हमने अलम पढ़ा था, लेकिन वहां पर अलम का मतलब था निषेधार्थक अर्थ, है ना, जहां पर किसी को किसी चीज से रोका जाए, विवाद मत करो, तो वहां पर हमने तृतीया विभक्ति की थी अलम विवादेन। लेकिन यहाँ पर हम, यहाँ पर जो चतुर्थी विभक्ति में अलम है वह किसके योग में है, किसके अर्थ में प्रयुक्त है, पर्याप्त के अर्थ में। तो अलम और वसट के योग में चतुर्थी विभक्ति होती है। चूंकि यह विभक्ति किसी पद को मानकर हो रही है इसलिए इसको उपपद विभक्ति कहते हैं। ये मैंने आपको बताई दिया, ये सब पदों को मान करके विशिष्ट पद है, इनको मान करके हम चतुर्थी का विधान कर रहे हैं, इसलिए ये उपपद विभक्ति है। और अलम का मैंने आपको बताई दिया, मतलब यहाँ पर क्या है, पर्याप्त है। चलिए फटाफट से इनके उदाहरण देख लेते हैं। हरये नमः, हरि को नमस्कार है। कृष्णाय नमः, कृष्ण को नमस्कार है। गुरुभ्य नमः, गुरु को नमस्कार है। तो इन सब में क्या है, चतुर्थी विभक्ति हमने कर दी है।
आगे देखते हैं, श्री गणेश को नमस्कार है, श्री गणेशाय नमः। प्रजाओं का कल्याण हो, किसके कल्याण की बात हो रही है? प्रजाओं की, तो प्रजाभ्यः स्वस्ति। ठीक है, सर्वेभ्य सभी का कल्याण हो तो सर्वेभ्य स्वस्ति, सभी का, ये देखिए ये उदाहरण आ गया, सर्वेभ्य स्वस्ति। अग्नि के लिए स्वाहा, है ना, देवताओं को ये जब हम यज्ञ वगैरह करते हैं, यज्ञ आदि कार्य करते हैं तो करते हैं ना स्वाहा, जिस जिस भी उनको बुलाते हैं तो अग्नि के लिए स्वाहा, तो अग्नये स्वाहा। पिता को स्वधा, तर्पण जो अभी मैंने बात की थी हमारे पितरों वोत्रों को, तो पित्रे स्वधा, पितरों को भोजन तर्पण पितृभ्य, अब यहाँ पर बहुवचन का प्रयोग है इसलिए पितृभ्य स्वधा। इंद्र के लिए हविदान इंद्राय वषट, अग्नि के लिए हविदान अग्नेय वषट। ये देखिए नमः वाला जो एक कई कंफ्यूजन है अगर कई बच्चों को, तो मैं इसको एक बार दोबारा क्लियर कर देती हूँ। बाकी हमने जब द्वितीय विभक्ति पढ़ी थी और मैंने आपको उपपद वाला कॉन्सेप्ट समझाया था, तब मैंने बहुत अच्छे से चीज क्लियर की थी कि अगर जो कारक को मानकर विभक्ति का विधान होता है उसको हम कारक विभक्ति कहते हैं, और जहां पर किसी विशिष्ट पद को मान करके विभक्ति का विधान करते हैं उसे हमें उपपद विभक्ति कहते हैं। लेकिन कहीं कहीं पर ऐसा होता है कि कारक विभक्ति और उपपद विभक्ति दोनों विभक्तियां विद्यमान होती हैं, तो वहां पर हम प्रायोरिटी किसको देते हैं? कारक विभक्ति को देते हैं। तो क्यों? क्योंकि कारक विभक्ति किससे? उपपद विभक्ति से ज्यादा बलवान होती है। देखिए इसको एक नजर डाल लेते हैं, मैं आपको बता चुकी हूं। वैसे नमः के योग में क्या होती है? चतुर्थी विभक्ति होती है। ओके, पहली चीज हमको क्लियर है। लेकिन नमः पद के साथ किसी भी यदि क्रियापद अगर साथ में आ जाता है, नमः के साथ यदि कोई क्रियापद साथ में आ जाता है तो कर्म संज्ञा होकर द्वितीय विभक्ति ही होगी। खाली नमः का प्रयोग कर रहे हैं जब कोई दिक्कत नहीं है, आप चतुर्थी का प्रयोग करिए, लेकिन यदि नमः के साथ कोई क्या आ जाए, क्रियापद यदि आ जाता है तो वहां पर हम द्वितीय विभक्ति का विधान कर देंगे। जैसे देखिए, भक्तः ईश्वरम नमस्करोति, तो यहाँ पर क्रियापद आ गया, क्री धातु यहाँ पर हो गया करोति, ठीक है। तो नमस नम नमः के साथ ये देखिए यहाँ पर ये विसर्ग है, इसके साथ यहाँ पर क्रियापद आ गया, तो ईश्वर में हमने क्या कर दिया है, द्वितीय विभक्ति का विधान कर दिया है। अगर ऐसा नहीं होता तो फिर क्या होता, ईश्वराय खाली नमः, ये चतुर्थी का है, लेकिन अगर नमः के साथ यहाँ पर क्या आ गया है, क्रियापद आ गया, तो हमने द्वितीय का विधान कर दिया है। यहाँ नमस के योग में चतुर्थी विभक्ति तथा कर्तुरिप्सितमम कर्म से कर्म संज्ञा दोनों प्राप्त होते हैं। जाहिर सी बात है, अभी अभी हमने पढ़ा कि नमः के योग में चतुर्थी भी है और यहाँ पर उस कर्म कर्तुरिप्सितमम कर्म से क्या है, द्वितीया भी हमें यहाँ पर प्राप्त होती है। तो नमस पद को मानकर होने वाली विभक्ति तो क्या है, उपपद विभक्ति है, और कर्म को मानकर होने वाली विभक्ति जाहिर सी बात है कारक विभक्ति है। दोनों उपपद और कारक विभक्ति के एक ही स्थान पर, अब ये ऐसा शब्द है जहां पर हमें कारक विभक्ति और उपपद विभक्ति दोनों एक साथ मिल रही हैं, तो क्या होगा, कारक विभक्ति बलवती होती है, कारक विभक्ति का कार्य होगा उपपद विभक्ति। देखिए सूत्र है, ये मैंने जब हमने विभक्ति प्रकरण पढ़ा था तब मैंने आपको बताया था उपपद विभक्ति है कारक विभक्ति बलियसी, यानी उपपद विभक्ति से कारक विभक्ति बलियसी यानी बलवान होती है। अतः ईश्वर की कर्म संज्ञा होकर द्वितीय विभक्ति हमने करी है। ठीक है, कोई कंफ्यूजन नहीं है। खाली नमः का प्रयोग है तो आप चतुर्थी करिए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर नमः के साथ क्रियापद है तो चतुर्थी की जगह आप क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, द्वितीया कर सकते हैं। ठीक, चलिए अगला अलम का जो हमने पढ़ा था, अलम का जो अर्थ है वो किसमें है, पर्याप्त अर्थ ग्रहणम। पर्याप्त का अर्थ ग्रहण करने में हम अलम का प्रयोग करते हैं। अलम शब्द से समर्थ अर्थ वाले, अलम का मतलब क्या है, पर्याप्त का मतलब ऐसे शब्द जिनसे सामर्थ्यता, सामर्थ्यता का क्या निकल रहा है, भाव निकल रहा है, यह ग्रहण होता है। प्राप्त तक समर्थ अर्थ वाले अलम शब्द का उसके अन्य पर्यायों का भी ग्रहण करना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि खाली समर्थ है, ठीक है, समर्थ को बताने वाले, उस भाव को बताने वाले अन्य शब्दों को भी हम अलम की कैटेगरी में ही रखेंगे और वहां पर हम चतुर्थी विभक्ति का विधान करेंगे। देखिए समर्थ अर्थ वाले अलम शब्द का, ये ठीक है, अलम शब्द का यहाँ ग्रहण होता है और उसके योग में चतुर्थी विभक्ति, क्लियर मैंने आपको बता दिया। और समर्थ अर्थ वाले, और देखिए अभी जब मैं बात कर रही थी कि जो भाव है, यदि ऐसा ही भाव समर्थ सामर्थ्यता का भाव अन्य शब्दों में, जैसे अन्य शब्द कौन से, प्रभु, शक्तः, समर्थ आदि अन्य शब्दों या धातुओं के योग में भी चतुर्थी विभक्ति ही होगी। यानी अगर आपको समर्थ का भाव निकले तो ऐसे अलम और अलम के साथ अन्य शब्दों में हम चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। देखिए जैसे दैत्यभ्यो, दैत्यभ्यो हरि ही अलम, है ना, दैत्यों के लिए हरि क्या है, पर्याप्त है। यहाँ पर हरि क्या है, प्रभु, प्रभु वही समर्थ है, पर्याप्त है। ठीक है, यहाँ पर ये विसर्ग रह गया, विसर्ग लगा लीजिए। दैत्यभ्यो हरि ही क्या है, समर्थ, दैत्यभ्यो हरि ही शक्त, शक्त समर्थ है, तो वही भाव यहाँ पर आ रहा है सामर्थ्य का। दैत्यों के प्रति हरि समर्थ या प्रबल है। चलिए, आ, ये अलम का मैंने अभी अभी आपको बताया था, आ, क्या बताया था कि यदि अलम का अर्थ पर्याप्ति नहीं होकर के क्या हो, निषेधात्मक हो, मना करना हो, तो तृतीया विभक्ति ही होगी। यह हम ध्यान रखेंगे। अलम विवादेन, विवाद मत करो, अलम वदनेन मत बोलो, अलम क्रीड़ा, अरे बाबा मत खेलो ना, पेपर है पढ़ाई करो, है ना। अलम भाषणेन, भाषण मत करो, ज्यादा फालतू की बकवास नहीं। अलम अति विस्तरेण, ज्यादा विस्तार से कोई चीज है ना, बहुत ही विस्तार से समझा रहे हैं तो ज्यादा विस्तार की आवश्यकता नहीं है। तो जहां पर भाव पर्याप्त होने का हो वहां पर हम चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करेंगे, और जहां पर अलम से तात्पर्य निषेधात्मकता का हो तो वहां पर हम तृतीया करेंगे। क्लियर?
चलिए हमारा अगला सूत्र है स्पृहेरिप्सितः। देखिए स्पृह, स्पृह का मतलब क्या होना, स्पृहा यानी इच्छा करना, चाहना। चाहना धातु के प्रयोग में इष्ट पदार्थ की संप्रदान संज्ञा होती है, यानी जो इप्सित हो, है ना, जिसको चाहा जाए, तो जो इष्ट पदार्थ है उसकी हम क्या करते हैं, क्या करते हैं, संप्रदान संज्ञा करते हैं। देखिए जैसे फूलों को चाहता है, किसको चाहता है, फूलों को। किसके प्रति स्पृहा है, किसके प्रति इच्छा है, फूलों के प्रति है, तो फूलों में क्या हो जाएगा, पुष्पेभ्य स्पृहति, फूल प्राप्त करने के लिए इच्छा है, तो इच्छा का भाव है, जो स्पृहा का भाव है वो किसके प्रति है, फूलों के प्रति है। ठीक है। रमा आभूषण की इच्छा करती है, जाहिर सी बात है महिलाओं को आभूषण अच्छे लगते हैं भाई, लगेंगे नहीं क्या आभूषण तो आजकल तो पुरुषों को भी बहुत पसंद है, किसी को कोई चीज पसंद होती है, किसी को कोई चीज पसंद होती है, तो महिलाओं को आभूषण जो प्रिय महिलाएं बहुत होती है, तो रमा किसकी इच्छा करती है, आभूषण की इच्छा करती है, तो रमा तो अपना जो है कर्ता हो गया और ये इसकी क्रिया हो गई। ठीक है, क्रिया क्या, इच्छा इसके साथ जुड़ गई, तो स्पृहति किसके प्रति है, आभूषण, तो आभूषणाय, आभूषण आप बनवा दीजिए, पत्नी हमेशा खुश रहेगी, कोई दिक्कत नहीं। देखिए अगला हमारा सूत्र है कलरपे सम संपद्यमाने च। देखिए ये भी सिंपल है, इसमें कुछ शब्द दिए गए हैं कि कथ निवेदये उपदेश कल्पते संपद्यते के साथ भी चतुर्थी विभक्ति होती है। कुछ शब्द हैं उपपद विभक्ति चल रही है, ये कहा गया है, ये कुछ शब्द हैं आपको ध्यान रखने हैं। कथ निवेदये उपदेश कल्पते संपद्यते, इनके साथ भी चतुर्थी का विधान होता है। देखिए राम मित्र को कहता है, कथयति, कौन कह रहा है, राम, तो रामः कथयति, किसको कह रहा है, मित्र को कह रहा है, तो मित्राय कथयति, मित्र को कोई चीज समझाने के लिए, मित्र को कोई प्रश्न समझाने के लिए वो उसको कह रहा है, उसको कोई बात मानने के लिए, अरे भाई तुम सुनो कि तुम ये काम मत करो, ये काम करो, तो अपने मित्र को क्या दे रहा है, ज्ञान दे रहा है ना, उपदेश दे रहा है, तो रामः मित्राय कथयति। शिष्य गुरु को निवेदन करता है ना, शिष्य गुरु को निवेदन ही करेगा, ऑर्डर थोड़ी ना दे सकता है, तो क्या हो जाएगा, शिष्यः निवेदयति, किसको कर रहा है, गुरु को, तो चतुर्थी विभक्ति हो जाएगी गुरुवे। चलिए अब कुछ अनुवाद है जिसको हम फटाफट देख लेते हैं। हरि से ईर्ष्या करता है, देखिए ईर्ष्या, यम प्रति कोपः, किस, जिसके प्रति क्रोध हो, किसके प्रति क्रोध है, हरि के प्रति, तो हरे इसमें क्या हो जाएगी, चतुर्थी विभक्ति हो जाएगी, हरये ईर्षयति क्रुद्धयति। देखिए हरे ईर्षयति, ठीक है। शिक्षक शिष्य पर क्रोध कर रहा है, शिक्षक जो है किस पर क्रोध कर रहा है, क्रुद्ध धातु के योग में क्या हो जाएगी, शिष्य पर, तो क्या हो जाएगा, शिष्याय, और कौन कर रहा है, शिक्षक। हाथी को गन्ना अच्छा लगता है, अच्छा लगना भाई, गन्ना अच्छा लग रहा है किसको, हाथी को, प्रियमाण क्या है? हाथी। तो गजाया, ये देखिए इसमें हमने चतुर्थी विभक्ति कर दी है, गजाय इक्षुदंड रोचते। सरस्वती को नमस्कार, यहाँ पर सीधा सीधा नमस्कार की बात हो रही तो सरस्वत्यै चतुर्थी विभक्ति में क्या हो जाएगा? नद्यै रमायै सरस्वत्यै नमः। अग्रज बहन को वस्त्र देता है, क्या कर रहा है? वस्त्र दे रहा है, उसको गिफ्ट कर रहा है ना बहन को, ठीक है, तो देकर वापस नहीं लेगा, तो इसमें क्या हो जाएगा आपका चतुर्थी का विधान हो जाएगा, अग्रज भगिन्यै वस्त्रम ददाति। पति पत्नी को आभूषण देता, वाह, सुनते ही लाइन को जो है पत्नियों की बाछें एकदम खिल गई होंगी। पति क्या दे रहा है? पत्नी को आभूषण, ठीक है, तो पत्नी में हमारी चतुर्थी विभक्ति हो जाएगी, पति पत्न्यै आभूषणम ददाति। और पत्नी पति को क्या देती है? बेचारा पति तो पत्नियों को क्या देता है? गिफ्ट दे रहा है, आभूषण दे रहा है, सब दे रहा है, लेकिन पत्नियों को कोई काम नहीं। पत्नियां क्या दे रही? पति को उपदेश, देखो तुम ये नहीं लाए, तुमने ये नहीं किया, तुमने वो नहीं किया, फलाना ढिमका, हमेशा उपदेश देने का काम है। सही कह रही हूँ ना? तो पत्नी जी है जो अपने पति को क्या दे रही है? उपदेश दे रही है। तो पत्नी पत्ये उपदिशति। भक्ति किसके लिए? ज्ञान के लिए। आ गया कौन सा? तादर्थ्य चतुर्थी वाच्य, जिसके लिए हो। तो भक्ति है किसके लिए है? ज्ञान के लिए। तो ज्ञानाय भक्ति ही कल्पते। मित्र से पुस्तक धारण करता है, ये देखो ध्री धातु हो गई, उत्तम ऋण की बात हो गई, किससे ले रहा है? मित्र से उधार मांग रहा है किताब, तो मित्राय पुस्तकम धारयति। पढ़ने के लिए पाठशाला जाता हूं, किसके लिए? किसके लिए पाठशाला जाने का कार्य हो रहा है? पढ़ने के लिए। तो पठनार्थम या पठनाय पाठशालाम गच्छामि। ठीक है, चलिए अब हम थोड़े से हमारे प्रश्नों को सॉल्व कर लेते हैं। देवदत्ताय रोचते मोदकः स्वदते च अपूपः, उपयुक्त वाक्य प्रियमाण। तो जाहिर सी बात है, आपको पता है कि प्रियमाण में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हो रहा है, सीधी सीधी चतुर्थी विभक्ति आपको देवदत्त में देखने को मिल रही है, तो देवदत्त आपका प्रियमाण हो जाएगा। हम बी ऑप्शन के साथ यहाँ पर जाएंगे। अगला हमारा प्रश्न है, रुच धातु के योग में हमने पढ़ लिया है कि रुच धातु के योग में हम किसका क्या करते हैं? चतुर्थी विभक्ति का विधान करते हैं, तो हम इसमें डी ऑप्शन के साथ जाएंगे। अगला हमारा प्रश्न है, ग्रामे गांव में वृक्षस्य अध वृक्ष के नीचे स्थित जो राम राम है वह क्या कर रहा है? देवदत्त से सौ रुपए धारण कर रहा है। देखिए इंपॉर्टेंट तो सिर्फ हमारा यही है, ये सब तो एडिशनल सिर्फ आपको कंफ्यूजन में डालने के लिए दिया गया है। मेन जो हमारा टारगेटेड वाक्य है वो यही है कि राम क्या कर रहा है? देवदत्त से सौ रुपए धारण कर रहा है। तो उत्तम ऋण, उत्तम ऋण कौन है इसमें? देने वाला।
सौ रुपए कौन दे रहा है? राम किससे ले रहा है? देवदत्त से। तो हमारा यहाँ पर उत्तम ऋण कौन हो जाएगा? देवदत्त हो जाएगा। हम डी ऑप्शन के साथ यहाँ पर जाएंगे। हमारा अगला देखते हैं, वषट योगे का विभक्ति भवती। वषट के योग में नमः, स्वस्ति, स्वाहा, स्वदा, अलम, वसट योगाच पढ़ा था हमने चतुर्थी विभक्ति, सिंपल सा क्वेश्चन है। आगे देखते हैं, रुच धातु के योग में कारक। जाहिर सी बात है कारक जिसको अच्छा लगे, जिसको किसी चीज के प्रति बहुत ज्यादा रुचि हो, जिससे वह प्रसन्न हो, उसमें उसकी हम क्या कर देते हैं? संप्रदान संज्ञा कर देते हैं, संप्रदान कारक हो जाएगा। तो हम इसमें डी ऑप्शन के साथ जाएंगे। पहले हम संप्रदान संज्ञा करेंगे और उसके बाद क्या करते हैं? संप्रदाने चतुर्थी, चतुर्थी संप्रदाने सूत्र से हम चतुर्थी विभक्ति का विधान करते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन देखते हैं, स्पृह रिप्सितः सूत्र का संबंध है। अभी अभी हमने पढ़ा स्पृहा, जिसके प्रति, फूलों के प्रति स्पृहा है, पुष्पों के प्रति स्पृह, पुष्पेभ्य स्पृहति, आभूषणों के प्रति है तो आभूषणाय स्पृहति। तो जिसके प्रति इस सूत्र का संबंध किससे है? जाहिर सी बात है चतुर्थी विभक्ति से है। चलिए अगला, हरि को भक्ति अच्छी लगती है, रुच धातु के योग में तो किसको अच्छी लग रही है? प्रियमाण कौन है? हरि। तो चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करेंगे। देखेंगे ये तृतीया है, ये आपकी सप्तमी है, यहाँ पर विसर्ग नहीं है, विसर्ग होगा तो ये पंचमी और षष्ठी हो जाएगी। सीधी सीधी आपकी चतुर्थी हरे होगी, तो हम ए ऑप्शन के साथ यहाँ पर जाएंगे। अगला प्रश्न, नमः के योग में विभक्ति, जाहिर सी बात है हमने पढ़ ली है, चतुर्थी विभक्ति होती है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, मह्यम अपूपः रोचन्ते। ये देखिए मह्यम मुझे अच्छे लगते हैं, रेखांकित पद में विभक्ति है, जाहिर सी बात है रुच धातु है तो आप तो यहीं से यहीं से समझ जाएंगे। ये कौन सा आपका अहम आवाम वयम, कौन सा शब्द रूप है? अस्मद शब्द रूप है, उसका चतुर्थी एक वचन मह्यम होगा। तो हम यहाँ पर किसके साथ जाएंगे? सी ऑप्शन के साथ हम यहाँ पर जाएंगे। चलिए अगला देखते हैं, क्रुद्ध धातु के योग में क्रुद्ध, द्रुह, ईर्ष्या, असूया, इन सभी धातुओं के योग में हम चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करते हैं, तो चतुर्थी हमारा आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, कर्मणा यम अभिप्रति सह संप्रदानम। ये देखिए पहला सूत्र, कर्म के द्वारा जिसको प्रसन्न किया जाए वह क्या होता है? संप्रदान होता है, उसकी हम संप्रदान संज्ञा कर लेते हैं। पहला सूत्र मैंने आपको कहा था, वहां से आपको आंसर मिल जाएगा। तो हम इसमें किस ऑप्शन के साथ जाएंगे? डी ऑप्शन के साथ हम यहाँ पर जाएंगे। अगला हमारा प्रश्न देखते हैं, देवदत्त राम का सौ रुपए का ऋणी है इत्यस्य संस्कृतानुवादो भवति। बताइए सोच करके, वह वापस वैसा ही प्रश्न पूछा गया है, लेकिन यहाँ पर अनुवाद है और जो ऋण लेने और देने वाले को यहाँ पर बदल दिया गया है। देखिए पिछले वाले में हमने क्या पढ़ा था, राम देवदत्त से सौ रुपए धारण करता है तो उत्तम रण जो था उसमें देवदत्त बना था, लेकिन यहाँ पर देवदत्त राम से सौ रुपए अब ले रहा है तो यहाँ पर जो है उत्तम ऋण हमारा कौन हो जाएगा? राम हो जाएगा। तो सीधी सीधी आप यहाँ से ट्रेस कर लीजिए कि राम में चतुर्थी विभक्ति कहाँ पर है, इसमें नहीं है। रामस्य ये षष्ठी ये भी नहीं है, रामम ये भी नहीं है, रामा ये देखिए ये हमें मिल गया यहाँ पर हमारा ऑप्शन, रामा यहाँ पर हो गया। आप हो सकता है कि देवदत्ता ये कंफ्यूजन देवदत्त को बना करके ये डी ऑप्शन कर दें, लेकिन ये बिल्कुल गलत है, हम इसमें सी ऑप्शन के साथ जाएंगे। ठीक है, उत्तम ऋण कौन सा है? राम। सीधा सीधा मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक बताई है कि आप देख लीजिए राम से, तो राम में चतुर्थी विभक्ति कौन से वाक्य में आ रही है, वही आपका अनुवाद सही होगा। अगला हमारा प्रश्न है, रुच्यर्थानाम धातुनाम प्रयोगे कस्य संप्रदान संज्ञा स्यात्। किसकी संप्रदान संज्ञा करते हैं? जाहिर सी बात है, मैंने आपको शब्द बता दिया था प्रियमाण की, यानी जिसको रुचिकर लगे, जिसको जो जो प्रसन्न होता है, जिसको वो चीज रुचि की चीज मिलने पर प्रसन्नता का भाव जिसमें आता है वह क्या होता है? प्रियमाण। तो हम इसमें सी ऑप्शन के साथ जाएंगे। ईर्ष्यति असूयति क्रुध्यति इत्येतेषां प्रयोगे कम प्रति चतुर्थी भवति। किसके प्रति चतुर्थी होगी भाई बताओ? मैंने बताया था उस वक्त ही आपको कि जिसके प्रति ईर्ष्या की जाए, असूया की जाए, क्रोध किया जाए, जिसके प्रति, तो कम प्रति यम प्रति कोपः। यत्र का मतलब जहां किया जाए, जहां की बात ही नहीं हो रही। कोपस्य कोप को करने वाला जो कर्तरी नहीं, करता जो है कोप को करने वाला नहीं, जिसके प्रति क्रोध किया जा रहा है। यस्य कोप है और जिसका कोप हो उससे भी कोई मतलब नहीं, ये तो दोनों सेम सेम से हो गए। लेकिन जिसके प्रति, राजा किसके प्रति? दुर्जन के प्रति क्रोध कर रहा है। शिष्य जो है किसके प्रति कर रहा है? अपने मित्र के प्रति कर रहा है। पिता किसके प्रति कर रहा है? पुत्र के प्रति कर रहा है। तो जिसके प्रति, जिसको डांट पिटती है ना, जिसको जिसके जिसको गुस्सा रहना पड़ता है, आप ऐसे कह लीजिए, उसको हम जिसके प्रति क्रोध किया जाए उसमें चतुर्थी विभक्ति होती है। तो हम इसमें बी ऑप्शन के साथ जाएंगे। अगला हमारा प्रश्न है, नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा अलम वसट योगा च। बहुत सिंपल है, कौन सी विभक्ति होगी? चतुर्थी विभक्ति होगी, तो हम इसमें डी ऑप्शन के साथ जाएंगे। चलिए अब थोड़े से अनुवाद वाले प्रश्न और देख लेते हैं। रमा लता से असूया करती है, असूयति रमा, और किससे कर रही है, किसके प्रति हो रहा है? लता, तो लता यही चतुर्थी विभक्ति हो जाएगी, लता यही। अगला, कार्यालय के लिए कंप्यूटर देता है। कंप्यूटर किसके लिए दिया जा रहा है? तादर्थ्य चतुर्थी वाच्य, कार्यालयाय संगणकम ददाति। कवि को नमस्कार, नमः का भाव यहां पर है, नमः के योग में चतुर्थी विभक्ति, तो कवये नमः। स्वामी सेवकों को क्या दे रहा है? वेतन दे रहा है। देने का कार्य स्वामी किसको प्रसन्न करना चाह रहा है, किसको उस वेतन से, ये आपका कर्म हो गया, किसको संबद्ध करना चाह रहा है? सेवकों को। तो इसमें चतुर्थी विभक्ति हो जाएगी सेवकेभ्य। ये देखिए, क्लियर। बालक दूध के लिए क्रंदन करता है, रो रहा है दूध के लिए, किसके लिए? दूध के लिए। तो दुग्धाय हो जाएगा हमारा आंसर, दुग्धाय क्रंदती। दैत्यों के लिए कृष्ण समर्थ, देखिए समर्थ होने का भाव आ गया, समर्थ इसमें जो है अलम आया है। आप क्या कर सकते हैं? शक्त भी कर सकते हैं, और क्या कर सकते हैं आप? समर्थ है भी कर सकते हैं, आप प्रभु भी कर सकते हैं, और अन्य शब्द जिनका भाव समर्थ होना निकले। तो किसके लिए? दैत्यों के लिए। तो दैत्यभ्य हरि ही अलम। साधु सज्जनों को क्या देता है? उपदेश देता है। हमने पढ़ा था कथ निवेदये और उपदेश आदि धातुओं के योग में भी हम क्या करते हैं? चतुर्थी विभक्ति का विधान करते हैं। तो साधु दे रहा है उपदेश देने का काम तो, लेकिन दे किसको रहा है? सज्जन को। तो क्या हो जाएगा? सज्जनाय उपदिशति। चलिए अगला देखते हैं, प्रेमिका उपहार के लिए। जाहिर सी बात है कि जब प्रेमियों प्रेमिका है, प्रेमी को फिर भी इतनी उपहार की इच्छा नहीं होती, लेकिन जो प्रेमिकाएं हैं उनको उपहार की बड़ी इच्छा होती है। आज ये डे है, आज वो डे है, आज बर्थडे है, मतलब ओकेजन्स ढूंढते रहते हैं कि आज तो हमें गिफ्ट मिलेगा ही मिलेगा। तो प्रेमिका किसके लिए? उपहार के लिए स्पृहा कर रही है, इच्छा कर रही है, तो उपहाराय स्पृहति। विद्या धन के लिए है। विद्या किसके लिए है? धन के लिए। तो धनाय विद्या, या अर्थाय भी कर सकते हैं, कल्पते संपद्यते। गीता को नाटक अच्छा लगता है। ये देखिए रुच धातु का यहाँ पर प्रयोग हो गया, क्या अच्छा लग रहा है? नाटक, लेकिन किसको लग रहा है? गीता को। ठीक है, तो प्रियमाण कौन है हमारे यहाँ पर? गीता। तो गीता यही, गीता यही नाटकम रोचते। दुर्जन सज्जनों पर क्रोध करता है। किस पर क्रोध हो किया जा रहा है? सज्जनों पर। सज्जनेभ्य दुर्जनः सज्जनेभ्य क्रुद्धयति। गोपाल मुझसे क्या ले रहा है? हजार रुपए ऋण ले रहा है। लेने का काम कौन कर रहा है? गोपाल। ये तो ले रहा है, लेकिन किससे ले रहा है? मुझसे ले रहा है। तो उत्तम ऋण कौन हो गया इसमें? मैं हो गया। ठीक है, तो क्या हो गया? मह्यम सहस्रम धार्यति। अग्नि के लिए स्वाहा, सिंपल अग्नये स्वाहा। सभी का कल्याण हो, सर्वेभ्य स्वस्ति। तो दोस्तों आज की क्लास में हमने हमारी चतुर्थी विभक्ति को पूरा पढ़ा और चतुर्थी विभक्ति से रिलेटेड जितने भी सूत्र थे इंपॉर्टेंट वो सभी मैंने आपको कराए और ये जाना कि कहाँ कहाँ पर हम चतुर्थी विभक्ति का विधान कर सकते हैं, ठीक है। और उसके साथ हमने उपपद विभक्ति भी हमने पढ़ी कि किन किन शब्दों के योग में, किन किन धातुओं के योग में हम चतुर्थी विभक्ति का वो करते हैं, विधान करते हैं। इसके साथ ही हमने अनुवाद वाले प्रकरण को भी यहाँ पर टच किया कि चतुर्थी विभक्ति से रिलेटेड कुछ अनुवाद जो पूछे जाते हैं, किस तरीके से पूछे जाते हैं, उस पर हमने थोड़ा सा जो है प्रकाश डाला और मैं समझती हूँ कि अनुवाद प्रकरण आपका यहाँ पर और मजबूत हुआ होगा। धीरे धीरे इस विभक्ति प्रकरण को पढ़ते हुए देखिए बहुत बड़ा ये Topic है, चाहे तो हमारी दो क्लास में भी ये Topic हो सकता है, लेकिन मैं विभक्ति से रिलेटेड सारे कॉन्सेप्ट आपके यहाँ पर क्लियर करवाना चाहती हूँ। वजह क्योंकि विभक्ति से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, कारक, विभक्ति, अनुवाद, अशुद्धि, संशोधन, ये चार Topic ऐसे हैं जो आपस में यहाँ पर जुड़े हुए हैं। तो इन चारों टॉपिक्स को हम लगातार पैरेलल लेते हुए चल रहे हैं और आज की क्लास के लिए इतना ही। कल हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आगे आने वाले सभी यूट्यूब अपडेट्स, वीडियोस, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।